हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा छः की वर्कशीट नंबर 25 जो कि 30 सितंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों गणित। और आज हम पढ़ेंगे प्रायोगिक ज्यामिति, जिसमें हम सीखेंगे वृत्त बनाना। तो चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए वृत्त के हिस्से हम जान लेते हैं। वृत्त का बिल्कुल जो बीच वाला भाग होता है इसको हम कहते हैं केंद्र। केंद्र से जब हम एक लाइन ऐसे खींचते हैं वृत्त तक, तब इसको हम कहते हैं त्रिज्या। और अगर वृत्त की दो बिंदुओं को बिल्कुल सेंटर से मिला दिया जाए, यानी केंद्र से होते हुए कोई ऐसी रेखा जाती है, तो उसे हम कहते हैं व्यास। और ये पूरा जो बाहर बाहर पूरा गोला सा आपको नज़र आ रहा है, हालांकि गोला नहीं है ये, इसको हम कहते हैं वृत्त। ठीक है, समझ में आ गई ये चीज़ें। अब हमें देखो समझना यहाँ पे ये है कि हम प्रकार का उपयोग करते हुए किसी वृत्त की रचना कैसे करेंगे। तो देखिए उदाहरण यहाँ पे दे रखा है और प्रश्न में हमें कह रखा है कि प्रकार की सहायता से पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाइए। तो आपको करना क्या है, पहले आपको प्रकार लेना है। ठीक है, तो बेटा आप सभी सबसे पहले तो प्रकार ले लो और जैसे जैसे मैं कह रही हूँ वैसे कंटिन्यू करो, जिससे आप इसको आसानी से समझ सको। तो सबसे पहले प्रकार लेंगे, प्रकार को आप थोड़ा सा ओपन करेंगे और यहाँ पे जो इसका हिस्सा होता है यहाँ पे पेंसिल लगाएंगे। ठीक है, और पेंसिल थोड़ा सा नीचे तक लेकर आएंगे जिससे ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन लगभग एक बराबर आ जाए। ठीक है, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, या थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी हो सकता है। अब इस वाले हिस्से को हम कहाँ रखेंगे, यहाँ सेंटर पे रखेंगे। ठीक है, बीच में। और दूसरे वाले हिस्से को हम बाहर तक लेकर जाएंगे। सबसे पहले हम एक स्केल लेंगे और इस स्केल में मान लो यहाँ पे है ज़ीरो डिग्री और यहाँ पे है ज़ीरो सेंटीमीटर है और यहाँ पे है पाँच सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पे इसका ये वाला हिस्सा रखेंगे इधर और ये वाला हिस्सा रखेंगे पाँच सेंटीमीटर पे, इतना ही खोलना है। उसके बाद क्या करेंगे, एक प्लेन कागज़ लेंगे अपनी कॉपी का और वहाँ पे उसके प्रकार के एक हिस्से को रखेंगे जहाँ पे पेंसिल नहीं है, और जहाँ पे पेंसिल है उसको यहाँ रखेंगे और इस तरीके से चारों तरफ घुमाएंगे तो अपने आप एक वृत्त बन जाएगा। अब केंद्र को वृत्त के किसी भी हिस्से से मिला दो, ये बन जाएगी त्रिज्या। और इसके केंद्र का नाम आप दे देंगे ओ या कुछ पी क्यू, जो भी आप नाम देना चाहते हैं। ठीक है, अब बनाने के बाद हमें ये भी लिखना है कि हमने इसको कैसे बनाया है और इसी को कहते हैं हम रचना के पद। तो क्या करेंगे, पहले पार्ट में प्रकार को पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के लिए खोलिए। कैसे खोलेंगे, स्केल लेंगे, स्केल में ज़ीरो और पाँच के बीच में प्रकार को रखेंगे तो प्रकार उतना ही खुल जाएगा जितना पाँच सेंटीमीटर है। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट।
अब इसके बाद हमने क्या किया कि एक पेंसिल को लिया और प्रकार में लगा लिया। आपको पहले ही लगाना है, जिससे मेजर करने के बाद अगर आप पेंसिल लगाएंगे तो प्रकार हिल जाएगा। तो आपको पेंसिल पहले लगानी है और इस तरीके से स्केल पे नापना बाद में है। अब उसके बाद क्या करना है कि प्रकार के नुकीले सिरे को ऊपर रखिए, यानी बिल्कुल बीच में रखना है, और फिर उसको धीरे धीरे करके प्रकार को घुमाते हुए एक पूरा वृत्त हम बना देंगे और इस तरीके से हमारा पूरा वृत्त बन जाएगा और रचना के चरण भी हमारे पूरे हो जाएंगे। ठीक है, अब एक दूसरा प्रश्न दे रखा है जिसमें कह रखा है कि केंद्र सी और 4.5 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाइए। तो सबसे पहले हम इतना सा जो क्वेश्चन है इसको पूरा करेंगे, फिर इसको आगे बढ़ेंगे। तो आपको फिर से यही करना है कि पहले प्रकार लेना है, प्रकार के अंदर पेंसिल को लगा लेना है, फिर उसके बाद एक स्केल लेना है। मान लो यहाँ पे है ज़ीरो और यहाँ पे मान लो है फोर पॉइंट फाइव, तो इतना आपको खोल लेना है प्रकार। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे प्रकार का नुकीला हिस्सा रखेंगे बीचों बीच और उसके चारों तरफ घुमाकर एक पूरा वृत्त बना लेंगे। तो इतना वाला हिस्सा कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं। बिंदु पी क्यू आर इस प्रकार अंकित करें कि P वृत्त के आंतरिक भाग में स्थित है, Q वृत्त पर स्थित है और R वृत्त के बाहर स्थित है। तो देखो ये है वृत्त, इसके बिल्कुल बीचों बीच में C बनाना है। P, P एक ऐसा बिंदु है जो आंतरिक हिस्से में है, यानी P को यहाँ कहीं बना सकते हैं। Q एक ऐसा बिंदु है जो कि वृत्त पर स्थित है, तो पूरे वृत्त पे कहीं पे भी मान लो हमने यहाँ पे Q को बना दिया। और उसके बाद है कि R एक ऐसा बिंदु बनाना है जो कि इसके बाहर स्थित हो, तो बाहर आप कहीं भी मान लो यहाँ बना सकते हो या कहीं और भी वृत्त के बाहर कहीं भी बना सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से हमने दूसरा प्रश्न भी पूरा कर लिया। लेकिन आपको सिर्फ बनाना नहीं है, इसके बाद रचना के पद भी लिखने हैं, यानी रचना के चरण। तो जैसे जैसे आपने बनाया है वही आप यहाँ पे लिख भी देंगे। ठीक है, कि पहले चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर का, पाँच, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाएंगे, P को वृत्त के आंतरिक भाग में अंकित करेंगे, फिर Q को वृत्त के ऊपर अंकित करेंगे और R को वृत्त के बाहर अंकित कर देंगे। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं जो हमें खुद करने हैं। जैसे कि पहला प्रश्न है कि प्रकार की सहायता से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाइए। इसको बिल्कुल वैसे करेंगे जैसे कि उदाहरण एक में हमने किया था। सबसे पहले आप एक प्रकार लेंगे, प्रकार के इस हिस्से में पेंसिल लगा लेंगे और उसके बाद स्केल लेंगे। स्केल में मान लो यहाँ पे ज़ीरो है और यहाँ पे है तीन सेंटीमीटर, तो इतना आपको प्रकार खोल लेना है। इस हिस्से को यहाँ पे रखेंगे और इस हिस्से को यहाँ पे रखेंगे, तो ये तीन सेंटीमीटर खुल जाएगा। अब अपनी कॉपी पे जहाँ पे आपको वृत्त बनाना है वहाँ पे बिल्कुल बीचों बीच में नुकीला हिस्सा रखेंगे और दूसरे हिस्से को बिना हिलाए ऐसे घुमाते जाएंगे और ये बन जाएगा तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त। और इस जो सेंटर है इसका नाम कुछ भी, जो केंद्र है इसका नाम ओ सी ए बी कुछ भी रख सकते हो। तो चलो मैं पी नाम रख देती हूँ इसका, और इस केंद्र को वृत्त से मिला देंगे, ये बन जाएगा तीन सेंटीमीटर क्योंकि ये त्रिज्या है। ठीक है, तो पहला प्रश्न हल हो गया। अब हम देखेंगे दूसरा प्रश्न। एक ही केंद्र ओ लेकर तीन सेंटीमीटर और पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त बनाइए। तो देखिए, जो आपने पहले प्रश्न में वृत्त बनाया था वो तो वैसे का वैसे ही रहने दो। अब क्या करो कि स्केल पे आपको क्या करना है, यहाँ पे ज़ीरो है, मान लो यहाँ पे है फाइव पॉइंट फाइव, ये पाँच और छः के बिल्कुल बीच में होगा, इधर पाँच और इधर छः है तो बिल्कुल बीच में होगा पाँच दशमलव पाँच। तो यहाँ से यहाँ तक आप वो खोलेंगे प्रकार को। इसके बाद आप प्रकार के नुकीले हिस्से को वापस इसी केंद्र पर रखेंगे जहाँ पे आपने पहला वृत्त बनाया था, और उसके बाद दूसरे वृत्त को इसके तुरंत बाहर बना देंगे और ये बन जाएगा पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर का एक वृत्त, और इसको फिर आप मिला देंगे बाहर वाले वृत्त से, तो ये बन जाएगी त्रिज्या पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, तो पहला और दूसरा प्रश्न दोनों हल हो गया। अब हम करेंगे तीसरा प्रश्न, जिसमें हमें कह रखा है कि एक वृत्त बनाइए और बिंदु x, y और z इस प्रकार अंकित कीजिए कि x वृत्त पर स्थित हो, y वृत्त के अंदर हो और z वृत्त के बाहर हो। तो आप पहले मान लो, मान लेते हैं आपने ये वाला त्रिभुज, सॉरी ये वाला वृत्त बना लिया है, ठीक है, ये वाला। अब इसमें x होना चाहिए वृत्त के ऊपर, तो यहाँ पे मान लो x है, y होना चाहिए इसके अंदर, तो यहाँ पे y बना लो, और z इसके बाहर होना चाहिए, तो यहाँ पे कहीं पे z बना लो। तो इस तरीके से हमारी पूरी वर्कशीट कंप्लीट होती है और ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट। आई होप आपको ये समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.